Hello hi and welcome to your channel SamsStudy. आज हम इस वीडियो में विश्व के सबसे इंपॉर्टेंट स्टेडियम के बारे में बात करेंगे, जो कि आपके आने वाले एग्जाम में आपको हेल्प करेगा। यदि आपने हमारा पुराना वीडियो जो कि भारत के मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेडियम के बारे में नहीं पढ़ा है तो उसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन पे दे दी है, आप वहां जाकर देख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। अगर हम लॉर्ड स्टेडियम के बारे में बात करेंगे तो लॉर्ड स्टेडियम इंग्लैंड की राजधानी लंदन में स्थित है, जिसका निर्माण 1814 को हुआ था। और लॉर्ड स्टेडियम की कैपेसिटी जो है 30,000 लोग एक साथ बैठ सकते हैं। थॉमस लॉर्ड के नाम से इस स्टेडियम का नाम लॉर्ड स्टेडियम रखा गया था और ये दुनिया का सबसे पुराना क्रिकेट ग्राउंड है। इस पॉइंट को आपको याद रखना है। अगर हम ट्रेंट ब्रिज स्टेडियम के बारे में बात करेंगे तो ये, ये भी लंदन में स्थित है। कहाँ पर? नॉटिंघमशायर में। और इसका निर्माण 1841 को हुआ था, जिसमें 17,500 लोग बैठ सकते हैं। और ये मेनली टेस्ट और ओडीआई यानी कि वनडे इंटरनेशनल के लिए फेमस है। यहाँ पर टेस्ट और वनडे खेला जाता है। अगर हम ओवल स्टेडियम के बारे में बात करेंगे तो इसका निर्माण 1845 को हुआ था और कहाँ पर? इंग्लैंड के केनिंगस्टन में। तो ओवल स्टेडियम इंग्लैंड के केनिंगस्टन में स्थित है, जिसका निर्माण 1845 को हुआ है और इसमें 25,500 लोग एक साथ बैठ सकते हैं। आप इस इमेज पर ओवल स्टेडियम को देख सकते हैं। अगर हम ईडन पार्क के बारे में बात करेंगे तो ये कहाँ पर स्थित है? ये न्यूजीलैंड में स्थित है और न्यूजीलैंड का राजधानी जो वेलिंगटन है और इसके प्रधानमंत्री जेसिंडा आर्डन है। तो इस ईडन पार्क का निर्माण सन 1900 में हुआ था और जिसका कैपेसिटी यानी कि इसमें 42,000 लोग एक साथ बैठ सकते हैं। तो इसमें क्रिकेट के अलावा रग्बी भी खेला जाता है। अगर हम वंडरर्स स्टेडियम के बारे में बात करेंगे तो ये कहाँ पर स्थित है? ये साउथ अफ्रीका में स्थित है और साउथ अफ्रीका का जो लेजिस्लेटिव कैपिटल है वो केप टाउन है और जोहान्सबर्ग इसका सबसे बड़ा सिटी है। तो वंडरर्स स्टेडियम जोहान्सबर्ग में स्थित है और इसका निर्माण 1956 को हुआ है। इसमें 34,000 लोग बैठ सकते हैं। अगर हम न्यूलैंड्स स्टेडियम के बारे में बात करेंगे तो ये भी साउथ अफ्रीका में स्थित है और इसका निर्माण 1888 को हुआ था, जिसमें 25,000 लोग एक साथ बैठ सकते हैं। तो ये कहाँ पर स्थित है? ये साउथ अफ्रीका की राजधानी केप टाउन में स्थित है और यहाँ पर जो राष्ट्रपति हैं उनका नाम कायरिल रामफोसा है। इनका नाम आपको याद रखना है, कायरिल रामफोसा।
अगर हम आर प्रेमादासा स्टेडियम के बारे में बात करेंगे तो ये कहाँ पर स्थित है? ये श्रीलंका में स्थित है और श्रीलंका की राजधानी कोलंबो है और कोलंबो श्रीलंका की लार्जेस्ट सिटी भी है। और अगर हम स्टेडियम के बारे में बात करेंगे तो इसका निर्माण 1986 को हुआ था, जिसमें पैंतीस हज़ार लोग बैठ सकते हैं। और श्रीलंका के प्रेसिडेंट गोताबाया राजपक्षे हैं। अगर हम शेख जायद स्टेडियम के बारे में बात करेंगे तो ये अबू धाबी में स्थित है, जो कि यूएई का कैपिटल है और यूएई का full form United Arab Emirates है। तो जायद स्टेडियम का निर्माण 2004 में और शारजा क्रिकेट स्टेडियम का निर्माण उन्नीस सौ बयासी को हुआ है, जो कि शारजा में स्थित है। और यूएई का सबसे बड़ा जो सिटी है वो दुबई है। अगर हम बात करेंगे सबीना पार्क किंगस्टोन स्टेडियम, ये जमैका में स्थित है, जो कि एक वेस्ट इंडीज की सिटी है। तो सबीना पार्क जमैका में स्थित है और गुयाना क्रिकेट स्टेडियम जो कि गुयाना में स्थित है, यानी कि वेस्ट इंडीज में इम्पोर्टेंट दो है, गुयाना और सबीना स्टेडियम। इन पॉइंट को आपको याद रखना है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को भी दबा दे। इसके कारण मेरे नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो मिलते हैं अगले वीडियो पर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।